स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं लेसन टू का अभ्यास का क्वेश्चन आंसर, बोले तो Exercise का ऑल क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। नाइन्थ क्लास का जो लेसन टू था, उस लेसन टू का नाम था क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। तो चलिए उसका बिना देर किए हम लोग Exercise के क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं इसको बढ़िया से समझ करके, ताकि एग्ज़ाम में इस टाइप का अगर क्वेश्चन आए तो छूटेगा नहीं। और हाँ, एक ज़रूरी बात है, अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर तो बनता है। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित को पृथक करने के लिए आप किन विधियों को अपनाएंगे। पृथक बोले तो अलग करने के लिए, और यहाँ पर दिया गया है विकल्प, जैसे पहला में दिया है सोडियम क्लोराइड को जल के विलयन से पृथक करने में कौन सा विधि अपनाएंगे। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो सोडियम क्लोराइड है यानी NaCl है, ठीक है ना, और प्लस जल का विलयन है H2O है, ठीक है ना। अगर ये दोनों एक साथ हैं तो पृथक करने के लिए कौन सी विधि अपनाएंगे, तो इसके लिए आप इवेपोरेशन का मेथड अपनाएंगे, बोले तो वाष्पीकरण का विधि अपनाएंगे, तो ये अलग हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा दिया है, दूसरा दिया है कि अमोनियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण से पृथक करने में कौन सा विधि अपनाएंगे, तो ये होगा आपका उत्तर ऊर्ध्वपातन विधि, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, इसी प्रश्न का ऑप्शन सी देखेंगे, आ, सी नंबर में देखेंगे क्या क्वेश्चन पूछ रहा है। धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल से पृथक करने में कौन सा विधि अपनाएंगे, तो सी में आप निष्पादन या छानन विधि के द्वारा भी आप अलग कर सकते हैं। और डी में दिया है कि दही से मक्खन निकालने के लिए आप कौन सा विधि, तो हम जो वीडियो बनाए हैं उसमें बहुत ही अच्छे ढंग से समझाए हैं। ये सारे जितने भी क्वेश्चन पूछ रहा है ना, सारे का जो पृथक्करण विधि है हम बहुत ही अच्छे ढंग से उसमें बताए हैं कि कौन सा विधि किस जगह पर इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए दही से मक्खन निकालने के लिए आप कौन सा विधि अपनाएंगे, तो बताइए यहाँ पर। अगर आप हमारे वीडियो देखेंगे तो ज़रूर बताएंगे। तो डी का सही उत्तर हो जाएगा अपकेंद्रण विधि, ठीक है ना। या दही से मक्खन निकालने के अपकेंद्रण विधि कहते हैं इसको। अगर हम लोग माने अपनी भाषा में कहा जाए तो हम लोग कह, कहेंगे मथनी विधि, यानी माह करके हम लोग क्या करते हैं, दही से मक्खन निकालते हैं। अगला देखेंगे, इसी में पूछ रहा है, यहाँ देखिए मैं डायरेक्ट जो है ना आपके जो बुक का क्वेश्चन है उसी को डायरेक्ट हम स्कैन कर दिए हैं इस वीडियो में। देखिए यहाँ पर देखेंगे ई में क्या पूछ रहा है, जल से तेल निकालने के लिए कौन सा पृथक्करण विधि को अपनाएंगे, तो ई का सही उत्तर हो जाएगा पृथक्करण कीप के द्वारा आप अलग कर देंगे। जल से तेल निकालने के लिए, ठीक है ना, पृथक्करण कीप के माध्यम से, कीप से ही आप अलग कर देंगे।
एफ में बोल रहा है चाय से चाय की पत्तियों को पृथक करने के लिए क्या करेंगे, तो आप छानन विधि द्वारा, फिल्ट्रेशन विधि के द्वारा आप अलग कर देंगे। चाय नीचे चला जाएगा, चाय की पत्ती ऊपर रह जाएगा। जैसे कि घर में जैसे चाय बनते हुए और चाय के पत्ती को और चाय के लिक्विड को अलग करते हुए आप देखे होंगे, तो वो चाय छननी से ही हो जाता है अलग, ठीक है ना। तो छानन विधि द्वारा हम कहेंगे कि चाय से चाय पत्ती को हम पृथक कर सकते हैं। और जी में पूछ रहा है बालू से लोहे की पीनों को पृथक करने में कौन सा विधि को अपनाएंगे, तो जी का सही उत्तर हो जाएगा चुंबकीय पृथक्करण विधि, ठीक है ना। क्योंकि बालू और लोहा एक साथ मिला हुआ है, ठीक है ना, तो जो भी लोहे के चूर्ण होती हैं या लौह से बनी पदार्थ होती हैं, तो अगर हम मैग्नेट को लेकर के जाएंगे ना, तो जितने भी लौह चूर्ण होते हैं ना, वो मैग्नेट में आकर के, ठीक है ना, वो आकर के चिपक जाते हैं, जिससे हम बालू में मौजूद लौह या लौह चूर्ण या फिर लौह से बनी जो भी पदार्थ होते हैं उसको हम पृथक कर लेते हैं। तो हम यहाँ जी में क्या लिखेंगे कि चुंबकीय पृथक्करण विधि द्वारा हम जो है ना बालू से लोहे की पीनों को पृथक कर सकते हैं। एच में दिया है भूसे से गेहूं के दानों को पृथक करने में कौन सा विधि अपनाएंगे, तो एच में फटकन विधि, फटक करके हम लोग क्या करते हैं, भूसे से गेहूं को अलग करते हैं, ठीक है ना, या गेहूं से भूसे को अलग करते हैं। आई में है पानी में तैरते हुए महीन मिट्टी के कण को पानी से अलग करने के लिए कौन सा पृथक्करण को अपनाएंगे, तो आप भारण या फिटकरी का उपयोग करके, ठीक है ना। अब यहाँ पर जे में दिया है पुष्प की पंखुड़ियों के निचोड़ से विधि विभिन्न रंजक रंजकों को पृथक करने में कौन सा विधि अपनाएंगे, तो क्रोमेटोग्राफी यूज़ करेंगे। हालांकि हम इसका उत्तर यहाँ पर नीचे लिखे हैं, देख लीजिए आप लोग। यहाँ पर जो है ना ये जो लेसन है, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध है, पार्ट दो का जो अभ्यास का पहला क्वेश्चन का उत्तर है वो यहाँ हम लिख दिए। पृथक करने के लिए निम्नलिखित विधियों को अपनाएंगे। पहला का हो जाएगा आपका वाष्पन या वाष्पीकरण विधि, दूसरा का हो जाएगा ऊर्ध्वपातन विधि, सी में है निष्पादन ये छानन विधि, डी में हो जाएगा अपकेंद्रण विधि, ई में हो जाएगा आपका पृथक्करण, एफ में हो जाएगा छानन विधि, जी में हो जाएगा चुंबकीय पृथक्करण विधि, एच में हो जाएगा फटकन विधि और आई में हो जाएगा आपका भारण या पिट फिट फिटकरीकरण का माने फिटकरी का उपयोग करके हम कर सकते हैं, और जे में है क्रोमेटोग्राफी के विधि के द्वारा, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे ज़रा, यहाँ पर अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। अगला प्रश्न दे रहा है, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लूँ, देखिए यहाँ पर, हाँ देखिए अगला प्रश्न क्या कर रहा है, चाय तैयार करने के लिए आप किन किन चरणों का उपयोग करेंगे, विलयन, विलायक, विलय, घुलना, घुलनशील, अघुलनशील, घुलय, फिल्ट्रेट तथा अवशेष शब्दों का प्रयोग करना। यानी कि ये जितना भी दिया हुआ है इसका प्रयोग करके आपको हर एक चरण को स्टेप बाय स्टेप लिखना है। तो चलिए उत्तर को देखते हैं किस तरीके से हम उत्तर लिखें, आप लोग भी इसको देखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम उत्तर लिखे हैं, ध्यान से देखिएगा।
यहाँ पर है कि सबसे पहले सर्वप्रथम एक पात्र में एक कप पानी, ठीक है ना, विलायक के रूप में लेंगे, ठीक है ना। क्या करेंगे आप, विलायक के रूप में लेंगे। उसके बाद से ख में है, इसमें चीनी को डालिए जो एक विलय पदार्थ है, ठीक है ना। और देखिए अब यहाँ पर क्या था, जो हमने क में जो विलायक के रूप में हमने जो एक कप पानी लिया, तो पानी क्या कर रहा है, अपने में घोल रहा है। किसी को भी जो अपने में घोलता है ना, जो पदार्थ अपने में किसी पदार्थ को घोलता है तो वो विलायक होता है, और जो घुलता है, ठीक है ना, वो विलय होता है। तो चीनी क्या है, पानी में जा कर के घुलेगा, इसलिए चीनी विलय हो गया, और पानी अगर चीनी को घुला रहा है तो वो विलायक हो गया, ठीक है ना। और तीसरा स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए तीसरा स्टेप में क्या करेंगे, आपको जल तथा चीनी का विलयन प्राप्त होगा क्योंकि चीनी जल में घुलनशील है। ये तो क्लियर हो गई बात। घ में अब इसमें एक या आधा चम्मच चाय की पत्ती डालिए जो जल में एक अघुलनशील विलय तथा इसे उबालिए। देखिए जब आप इस जल और चीनी के विलयन में, मान लीजिए जल और चीनी को आपस में जब मिलाएं, विलय और विलायक को आपस में मिलाएं तो एक विलयन प्राप्त हुआ, और उसमें जब आप चाय की पत्ती को डालेंगे ना तो वो चाय के पत्ती अघुलनशील पदार्थ हो जाएगा, ठीक है ना, और इसको आपको उबालना है, ठीक है। और उसके बाद से अगला जो स्टेप होगा, इसमें एक कप दूध डालकर लगभग पाँच मिनट तक पुनः उबालिए, ठीक है ना। फिर चाय बन करके जब तैयार होगा, ठीक है ना, तो आप क्या करेंगे, अब एक छननी द्वारा इसे छानिए, आपको चाय घुले तथा चाय की पत्तियां छननी के ऊपर अवशेष रूप में प्राप्त होंगी। तो लगभग लगभग जो प्रश्न दिया था, यहाँ पर देखिएगा, ये जो प्रश्न दिया था, यहाँ देखेंगे प्रश्न जो दिया था कि विलयन का प्रयोग कीजिए, शब्द का, विलायक का, विलय का, घुलना का, घुलनशील, अघुलनशील, विलय, फिल्ट्रेट तथा अवशेष पदार्थों का, ये सारे शब्दों का प्रयोग करके एक आंसर तैयार करना है। तो आप आंसर देख करके समझ गए होंगे कि इसमें लगभग लगभग सारे शब्दों का हम लोग इस्तेमाल कर लिए और आंसर भी तैयार हो गया हम लोग का। चलिए तो अब अगला प्रश्न देखेंगे। यहाँ पर तीन नंबर जो प्रश्न पूछ रहा है वो बोल रहा है कि प्रज्ञा ने तीन अलग-अलग पदार्थों की घुलनशीलताओं को विभिन्न तापमान पर जांचा तथा नीचे दिए गए आंकड़ों को प्राप्त किया। प्राप्त हुए परिणामों को 100 ग्राम जल में विलय पदार्थ की मात्रा जो संतृप्त विलयन बनाने हेतु पर्याप्त है निम्नलिखित तालिकाओं में दर्शाया गया है। जैसे कि यहाँ पर देखिए 100 ग्राम जल में विलय पदार्थ की मात्रा जो संतृप्त विलयन बनाने पर्याप्त है निम्नलिखित तालिकाओं में दर्शाया गया है, जो इस प्रकार है, यहाँ आप देख लीजिए, ठीक है ना। दो सौ तिरानवे के, ठीक है ना, दो सौ तिरानवे के ये तापमान है जो केल्विन में दिया हुआ है, तीन सौ तेरह के है, तीन सौ तिरपन है और थोड़ा सा मिट गया है, देख लीजिएगा आप लोग किताब में क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पर दिया है कि 50 ग्राम जल में 313 के पर पोटेशियम नाइट्रेट के संतृप्त विलयन को प्राप्त करने हेतु तो कितने ग्राम पोटेशियम नाइट्रेट की आवश्यकता होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका सॉल्यूशन बेस्ड क्वेश्चन है। और फिर बी में दिया है प्रज्ञा तीन सौ तिरपन के पर पोटेशियम क्लोराइड का एक संतृप्त विलयन तैयार करती है और विलयन को कमरे के तापमान पर ठंडा होने के लिए छोड़ देती है। जब विलयन ठंडा होगा तो वह क्या अवलोकित करेगी, स्पष्ट करें। ये, ये क्वेश्चन है जो आंसर टाइप है।
उसके बाद से है दो सौ तिरानवे के, और दो सौ तिरानवे के को अगर आप डिग्री सेल्सियस में बदलना चाहते हैं तो दो सौ तिहत्तर तुरंत घटा दीजिएगा, आपको डिग्री सेल्सियस में मिल जाएगा। तो दो सौ तिहत्तर के पर प्रत्येक लवण की घुलनशीलता का परिकलन करें, इस तापमान पर कौन सा लवण सबसे अधिक घुलनशील होगा। और चौथा जो सवाल पूछ रहा है वो बोल रहा है कि तापमान में परिवर्तन से लवण की घुलनशीलता पर क्या प्रभाव होगा। यानी कि आपको यहाँ पर जो है ना प्रज्ञा नाम की जो लड़की है वो तीन अलग-अलग पदार्थों की घुलनशीलताओं को विभिन्न तापमानों पर क्या किया है, टेस्ट किया है। और उसके बाद से कुछ इस तरीके से उसका सवाल बन रहा है कि बताइए ये सारे एक्टिविटी का क्या आंसर होगा। तो यहाँ पर देखिए उसका उत्तर हम तैयार किए हैं। देखिए चूँकि 100 ग्राम जल में 313 के ताप पर पोटेशियम नाइट्रेट को हम लोग कहते हैं K N O three, potassium nitrate को संतृप्त विलयन प्राप्त करने हैं तो इसकी मात्रा बासठ ग्राम है, तो हम सॉल्व करेंगे। चूंकि हमने पहले ही बोल दिया था कि सॉल्यूशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसलिए 50 ग्राम जल में 313 के ताप पर के एन ओ थ्री की मात्रा यानी पोटेशियम नाइट्रेट की मात्रा बासठ अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, गुणे सौ हो जाएगा, उसके बाद से इकतीस ग्राम आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा का जो उत्तर होगा, दूसरा जो क्वेश्चन आप देखें उसका उत्तर होगा, यहाँ देखिए के बोले तो पोटेशियम, सी एल बोले तो क्लोरीन, तो पोटेशियम और क्लोरीन मिलकर पोटेशियम क्लोराइड बनाता है। तो पोटेशियम क्लोराइड के संतृप्त घोल विलयन को जब ठंडा किया गया तो प्रज्ञा ने अवलोकन किया कि ठोस KCl यानी पोटेशियम क्लोराइड अर्थात KCl के क्रिस्टल विलयन से पृथक हो गए, क्योंकि ठंडा करने पर घुलनशीलता घटती है। अतः ठोस KNO, KNO बोले तो पोटेशियम नाइट्रोजन ऑक्साइड का क्रिस्टल प्राप्त हुआ, ठीक है ना। अब आइए सी का जो उत्तर है वो इस तरह है, दो सौ तिरानवे के, ठीक है ना। और हमने पहले भी बताया कि ये भले ही केल्विन में है बट आपको डरना नहीं है, अगर डिग्री सेल्सियस में बदलना है तो दो सौ तिहत्तर आप तुरंत घटा देंगे, दो सौ तिरानवे में से जो बचेगा वही आपका डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। तो दो सौ तिरानवे के पर प्रत्येक लवण की घुलनशीलता इस प्रकार है, ठीक है ना। पहला कि पोटेशियम नाइट्रेट बत्तीस ग्राम पर आ जाएगा, एन ए सी एल छत्तीस ग्राम पर आ जाएगा। फिर आगे देखेंगे, ठीक है ना, और के सी एल पैंतीस ग्राम पर आ जाएगा, अमोनियम क्लोराइड सैंतीस ग्राम पर। जो आपको क्वेश्चन दिया उसी के अकॉर्डिंग हमने आंसर भी तैयार किया। अब देखिए जो डी नंबर में क्वेश्चन दिया था वो देखिए क्या है, ताप में वृद्धि होने पर किसी लवण की घुलनशीलता बढ़ती है तथा ताप में कमी होने पर घुलनशीलता घटती है, ठीक है ना। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है निम्न की उदाहरण सहित व्याख्या करें। देखिए इसको उदाहरण सहित व्याख्या करना है यानी एक्सप्लेन करना है, ठीक है ना। संतृप्त विलयन, शुद्ध पदार्थ, ठीक है ना। तो इसमें और भी दिया है क्या, हाँ और भी दिया है, कोलाइड, निलंबन, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग आंसर की तरफ बढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग संतृप्त का उत्तर देखें। संतृप्त विलयन, संतृप्त विलयन क्या है, तो जब किसी दिए गए ताप पर किसी विलय की और अधिक मात्रा उस विलायक में नहीं घुल सकती है, उस विलयन को हम लोग संतृप्त विलयन कहते हैं।
आपको नहीं समझ में आया? देखिए समझिए, किसी दिए गए ताप पर, मान लीजिए कोई ताप मिल गया आपको, ठीक है ना, और विलय की और अधिक मात्रा जो घुलता है ना उसकी और अधिक मात्रा डालने पर विलायक में अगर नहीं घुल रहा है, विलायक अपने विलय को घुलाने की क्षमता अगर खो चुका है तो हम कहेंगे कि वो एक संतृप्त विलयन हो गया। ठीक है, आप देखिए अगला, अगला शुद्ध पदार्थ क्या है? तो शुद्ध पदार्थ वह है जो एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है तथा इसमें मौजूद सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के होते हैं, जैसे कि सोना, चांदी इत्यादि। ठीक है ना, तो ये क्या हो जाएंगे? शुद्ध पदार्थ हो जाएंगे। और हाँ, जो प्रश्न पूछा था कि कोलाइड क्या है, निलंबन क्या है, तो उसका उत्तर जो है ना पृष्ठ संख्या 20 का जो 3 नंबर का हम आंसर करवाए थे टॉपिक वाइज क्वेश्चन आंसर, तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा। बहुत ही आसान ट्रिक के साथ कोलाइड, निलंबन और विलयन का हमने उत्तर समझाया था। जो कोलाइड और निलंबन का उत्तर उसी में से आप देख करके लिख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रत्येक को समांगी और विषमांगी मिश्रणों में वर्गीकृत करें। सोडा जल, लकड़ी, बर्फ, वायु, मिट्टी, सिरका, छनी हुई चाय। ठीक है ना, तो चलिए इसको देखते हैं इसका उत्तर। ठीक है ना, देखिए समांगी मिश्रण सोडा जल, बर्फ, वायु, सिरका, छनी हुई चाय और समांगी मिश्रण है जो एक तरह व्यवहार करते हैं। ठीक है ना, लगेगा ही नहीं कि वो मिला हुआ है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को, लगेगा ही नहीं कि वो मिला हुआ है। सोडा और जल आपस में मिला दो, लगेगा कि ये साधारण जल है, लेकिन उसमें सोडा की मात्रा होगी। ठीक है ना, तो इस तरीके से वो समांगी मिश्रण का एक उदाहरण हो सकता है। विषमांगी मिश्रण क्या है? लकड़ी, मिट्टी। ठीक है ना, जो किसी में भी मिलकर के अपना अलग व्यवहार दिखाएगा, इसलिए वो विषमांगी मिश्रण का एक उदाहरण हो सकता है। अगला प्रश्न है, आप किस प्रकार पुष्टि करेंगे कि दिया हुआ रंगहीन द्रव शुद्ध जल है? तो चलिए इसको हम लोग पुष्टि करके देखते हैं। ठीक है ना, इसका उत्तर देखिए, समझिएगा। उत्तर, यदि वायुमंडल, वायुमंडलीय दबाव पर दिया हुआ रंगहीन द्रव 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है तो हम कह सकते हैं कि दिया गया रंगहीन द्रव शुद्ध जल है, क्योंकि शुद्ध पदार्थों का क्वथनांक तथा गलनांक निश्चित होते हैं। बातें क्लियर हो गई। अब आइए अगला प्रश्न क्या बोल रहा है। अगला है प्रश्न संख्या 7, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएं शुद्ध पदार्थ है? अब इसमें शुद्धता की दृष्टि से आपको छांटना है, दिया गया है। देखिए बर्फ है, दूध है, लोहा है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, कैल्शियम है, पारा है, ईंट है, लकड़ी है, वायु है। तो आप बताइए इसमें के शुद्ध कौन है? तो यहाँ उत्तर देखेंगे, आप देख लीजिए, पहले ध्यान से देख लीजिए, इतने सारे जो है ना दिए गए हैं। अब इसमें शुद्ध पदार्थ की खोज करनी है, तो यहाँ पर हम शुद्ध पदार्थों को अलग छांट दिए हैं। ठीक है ना, बर्फ, लोहा, एच सी एल और सी ए ओ और पारा, उपरोक्त सभी शुद्ध हैं। ठीक है ना, क्लियर हो गई बात। अब देखिए, हालांकि मैं शुद्ध और अशुद्ध पर ज़्यादा हम इस पर एक्सप्लेन नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हम वीडियो में बहुत पहले जो हम कंटेंट वाली वीडियो बनाए थे उसमें हम बहुत अच्छा ढंग से हम समझा दिए हैं, तो फिर उस वीडियो को देख लेंगे ना तो आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखेंगे।
निम्नलिखित मिश्रणों में से विलयन की पहचान करें, ठीक है ना, विलयन की पहचान करें। जैसे कि मिट्टी दिया, समुद्री जल, वायु, कोयला, सोडा जल। आसान है, देखिए अब इसका उत्तर जो लिखे हैं आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए विलयन की प्राप्त करना है, तो यहाँ देखिए मिश्रणों में से विलयन प्राप्त करना है, तो समुद्री जल और सोडा जल ये क्या है, विलयन है, जो लिक्विड है वही। अब यहाँ पर देखिएगा ज़रा, ठीक है ना, क्या आपको मिट्टी लग रहा है, क्या आपको कोयला लग रहा है, क्या आपको वायु लग रहा है? नहीं। तो आइए ना इसका उत्तर देख लीजिए, समुद्री जल और सोडा जल क्या हो जाएंगे, विलयन हो जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है? टिंडल पर प्रभाव को प्रदर्शित करेगा या करता है, कोई बात नहीं, किसी भी तरह भी प्रश्न पूछ देगा, आपको उत्तर लिखना है। जैसे नमक का घोल, दूध, कॉपर सल्फेट का विलयन, स्टार्च विलयन। तो इसमें से कौन है जो टिंडल प्रभाव को क्या करेगा, प्रभावित करेगा? तो हम जब निलंबन, कोलाइड और विलयन के बारे में डिफिनेशन दिया था ना, तो उसमें हम बताए थे टिंडल प्रभाव क्या है और कैसे जो है ना आ, किसी कण के साथ टिंडल प्रभाव का होना हम लोग समझते हैं। तो यहाँ देखिए इसका उत्तर हम लिखें बी और डी, यानी दूध तथा स्टार्च विलयन, क्योंकि ये कोलाइड विलयन है और कोलाइड विलयन जो है ना टिंडल प्रभाव उत्पन्न करता है। अब चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देखेंगे दस नंबर, निम्नलिखित को तत्व यौगिक तथा मिश्रण में वर्गीकृत करें। सोडियम, मिट्टी, चीनी का घोल, चांदी, कैल्शियम कार्बोनेट, टीन, सिलिकॉन, ठीक है ना। तो ये क्या बोल रहा है, इसमें बोलना है, ये बोल रहा है कि कौन तत्व है और कौन यौगिक है और कौन मिश्रण है। देखिए तत्व जिसमें एक ही प्रकार के कण पाए जाते हैं और यौगिक जो दो या दो से अधिक तत्वों का मिश्रण होते हैं, ठीक है ना। और मिश्रण जो यौगिकों का या तत्वों का आपसी माने मिल करके जो पदार्थ का निर्माण करते हैं मिश्रण कहलाता है। तो चलिए हम लोग देख ही लेते हैं इसका उत्तर क्या होता है। देखिए यहाँ पर तत्व में, तत्व में जिसमें एक ही प्रकार के कण, सोडियम, चांदी, टिन, सिलिकॉन, ये क्या है, तत्व है। और यौगिक क्या हो गए, C S C O three, calcium carbonate, methane, साबुन, सी ओ टू। और यहाँ देखिए मिश्रण क्या हो गए हैं, जो मिल मिल करके बना है। देखिए हालांकि ये भी मिल करके बना है, लेकिन ये क्या है, देखिए यहाँ पर चीनी का घोल, मिट्टी, वायु, ठीक है ना, इसमें बहुत सारे कंपोजिशन है, कोयला, रक्त, तो ठीक है ना, दो या दो से अधिक कंपोजिशन इसमें है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हालांकि ये भी मिश्रण है और ये भी मिश्रण है, लेकिन जो तत्व होते हैं ना इसमें एक ही प्रकार के समान कण पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो तत्व और यौगिक और मिश्रण में जो अलग छांट कर लिखना था मैं यहाँ पर ऑलरेडी आंसर के तौर पर तैयार करके आपको दिखा भी दिया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन कौन से परिवर्तन रासायनिक है। अब आपको बताना होगा कि कौन कौन से रासायनिक है, ठीक है।
तो यहाँ पर आप बताएंगे। <clears throat> बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्या बताऊं, मतलब इसके बारे में हम बहुत अच्छे ढंग से वीडियो में बहुत ही अच्छे ढंग से इसको हम एक्सप्लेन किए हैं। मैंने जो हम कंटेंट वाली जो वीडियो हम तैयार किए थे लेसन टू का, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, उसमें जो टॉपिक मिला था भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, इतना अच्छा ढंग से हम समझाएं। अगर आप मेरे उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा, तभी जाकर आपको ये समझ में आएगा और दिए गए विकल्पों में से आप इसमें से चुन पाएंगे कि इसमें से कौन है जो रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। तो देखिए यहाँ पर जो सवाल है वो पूछ रहा है, देखिएगा पौधे की वृद्धि क्या है, रासायनिक परिवर्तन है कि भौतिक परिवर्तन। हालांकि भौतिक परिवर्तन का तो कोई ऑप्शन ही नहीं दे रहा है, इसमें बोल रहा है कि देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, देखिए यहाँ पर ग्यारह नंबर प्रश्न जो है वो बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन कौन से परिवर्तन रासायनिक है। तो पौधों में वृद्धि बताइए, तो पौधों में वृद्धि क्या हो जाएगा, एक तरह का रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। उसके बाद से लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। उसके बाद से लोहे के चूर्ण तथा बालू को मिलाना क्या हो जाएगा, ये लोहे के चूर्ण तथा बालू को मिलाना नहीं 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 नहीं, ये तो रासायनिक नहीं हो क्योंकि ये मिल रहा है ना सिर्फ। हाँ अब आइए डी, खाना पकाना, तो खाना पकाना क्या हो जाएगा, लो अपना तो पूरा ज्योग्राफिया ही बदल लिया, तो ये हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन। भोजन का पाचन, ये भी रासायनिक परिवर्तन। जल से बर्फ बनना, ना रे बाबा ये नहीं होगा, ये एक भौतिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का जलना बिल्कुल होगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए कुल मिला जुला करके पौधे की वृद्धि क्या हो गई, रासायनिक परिवर्तन। लोहे में जंग लगना, ज्योग्राफिया बदल गया, सीधी सी बात है, जो अपना मेन फेस छोड़ करके नया रूप ले ले और फिर पहले की तरह ना दिखे तो वो रासायनिक परिवर्तन होता है। लोहे के चूर्ण तथा बालू को मिलाना तो मिल जाएगा, फिर चाहे तो हम चूर्ण को अलग नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये कोई रासायनिक परिवर्तन थोड़ी ना हुआ, ये भौतिक परिवर्तन हुआ जिसका शेप एंड साइज में सिर्फ परिवर्तन हुआ, वृद्धि हुआ, ना कि उसके फेस में कोई परिवर्तन हुआ। अब आइए डी में देखिए खाना पकाना, देखिए चावल जब ले जाकर के आप बनाते हैं ना, भात बन जाता है, ठीक है ना, बिल्कुल खाने लायक हो जाता है। फिर चावल, फिर उस भात को कहिए कि आप चावल बन जाओ, बिल्कुल पहले की तरह हो जाए, नहीं होगा। इसलिए खाना पकाना क्या हो जाएगा, एक तरीका का रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। भोजन का पाचन भी, जो हम लोग खाते हैं वो चीज़ अब पेट में जाकर के उस तरीके से नहीं रहता है, चौबीस घंटा बाद वो क्या हो जाता है, बिल्कुल जो है ना कि उसका माने ज्योग्राफिया बदल जाता है। जल से बर्फ बनना, ये क्या है, ये तो होगा नहीं, बिल्कुल नहीं होगा, एकदम इसको हम बैक चले जाएं, हाँ ये नहीं होगा जल से बर्फ बनना, क्योंकि बर्फ से फिर जल बन सकता है। हाँ मोमबत्ती का जलना जरूर हो जाएगा। तो कुल मिला जुला करके दो को छांट करके बाकी सब क्या हो जाएगा आपका, मोमबत्ती का जलना भी क्या हो जाएगा, रासायनिक परिवर्तन, यानी सब रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण हो सकता है। अब आगे देख लेते हैं और कोई प्रश्न है कि नहीं, अगर नहीं होगा तो जय हिंद जय भारत हो जाएगा। हाँ हालांकि देखिए यहाँ पर लिख भी दिए हैं उत्तर, पौधों में वृद्धि, लोहे में जंग लगना, खाना पकाना, भोजन का पाचन, मोमबत्ती का जलना, यहाँ पर आपका उत्तर भी तैयार हो गया, नो प्रॉब्लम। तो देखते हैं, हाँ अब तो कोई प्रश्न नहीं है इसके आगे। तो यहाँ हम अपना वीडियो को एक्सरसाइज वाइज पूरे आंसर के साथ कंप्लीटली समाप्त करते हैं। आपका लेसन टू पूरी तरीका से यानी कि हंड्रेड परसेंट पूरे सेटिस्फैक्शन के साथ हम समाप्त कर दिए हैं। अगर इसमें किसी तरह का भी डाउट होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कमेंट बॉक्स को खाली नहीं छोड़ना है। और हाँ, फिर अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एस यू बी सब S C R I B subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन होगा उसको दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले टीम के हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।